नमस्कार। इस बार हम देखेंगे फिफ्टियथ GST काउंसिल के रिकमेंडेशन के हिसाब से सर्कुलर नंबर 193 जो 17 जुलाई 2023 को इशू हुआ है। और दोस्तों ये बहुत इंपॉर्टेंट सर्कुलर है इनपुट टैक्स क्रेडिट के कैलकुलेशंस के रिलेटेड, वो भी पीरियड 1920 और 2021 फाइनेंशियल ईयर के रिलेटेड है। तो फटाफट देखते हैं कि क्या असर होने वाला है इस सर्कुलर का हमारे ITC के कैलकुलेशंस के ऊपर। तो दोस्तों आपको याद होगा कि 17, 18, 18, 19 के अंदर क्लैरिफिकेशन इशू हुआ था, जहां पर difference in input tax credit as per 3B यानी जो रिटर्न हम भरते हैं और एज पर 2A उसके डिफरेंस के ऊपर हमको ये कहा गया था कि आप चार्टर्ड अकाउंटेंट से सर्टिफिकेट्स ले सकते हैं और लेजर्स कंफर्मेशंस लेके, इनवॉइसेस लेके ये डिफरेंसेस की मालूमात आपके असेसिंग ऑफिसर को देके उतना ITC आपको अलाउ हो सकता है। तो ये सर्कुलर इशू हुआ था दिसंबर 2022 को। अब क्या हुआ, अब जब हम देखते हैं तो 9 अक्टूबर 2019 से रूल 36(4 का जन्म हुआ है। रूल 36(4 ये कहता है कि आपको क्रेडिट मिलेगा जो 3B के अंदर आपने बताया है और जो 2B के अंदर आया है, इसके डिफरेंस के अंदर आपको एडिशनल हम देंगे जो 2A में आया है उसके 10%, 20%, 5% ये अलग-अलग हिसाब से देंगे। अब बाद में ये मैटर जब सामने आया कि कैसे होगा ये calculations for the financial year October 19 के आगे, तो 17, 18, 18, 19 के अंदर तो ये सर्कुलर लागू हो गया था दिसंबर 2022 का। फिर रिप्रेजेंटेशन गए कि क्या करना चाहिए अगर डिस्क्रिपेंसी आती है 3B के हिसाब से ITC में और 2A के हिसाब से, वो भी 1 अप्रैल 2019 से लेके 31 दिसंबर 2021। तो दोस्तों ये पीरियड का आपको ध्यान रखना पड़ेगा कि कौन से पीरियड के ITC के कैलकुलेशंस की हमारी बात चल रही है। तो यहाँ पर यूनिफॉर्मिटी लाने के हिसाब से रूल 36(4 के हिसाब से और सेक्शन 16(2 के हिसाब से यहाँ पर क्लैरिफिकेशन इशू किया गया है। और वो ये कहा गया है कि जो भी गाइडलाइंस दी गई थी 27 दिसंबर।
दिसंबर 2022 के सर्कुलर के हिसाब से वो यहाँ पर भी लागू होगी, पर यहाँ पर एक खेल खेला गया है कि रूल 36(4 के हिसाब से ही वो क्लैरिफिकेशन अप्लाई होगा और रिस्ट्रिक्शन ऑफ ITC मिलेगा। तो दोस्तों यहाँ थोड़ी गड़बड़ होने वाली है। क्या गड़बड़ होने वाली है देखते हैं। यहाँ पर क्लैरिफिकेशन के लिए एग्जाम्पल भी दिया है जिससे आसानी से समझ जाएगा। 2A के अंदर 3 लाख का ITC है, 3B के अंदर 5 लाख का ITC लिया है क्योंकि सामने वाले ने GSTR 1 या IFA file नहीं किया, वो हमारे 2A में नहीं दिखा, इसके लिए हमने तो हमारे बुक्स के हिसाब से 3B में ITC ले लिया। अब रूल 36(4 ये कहता है कि आपको 3 लाख इंटू ट्वेंटी परसेंट यानी 3,60,000 का ITC मिलेगा जो 2A के अंदर दिख रहा है। अब सवाल आता है कि जो बचा हुआ 1,40,000 का ITC है, जो मैंने 5 लाख रुपया लिया था, अब यहाँ पर 3,60,000 मिल रहे हैं, तो ये 1,40,000 रूल 36(4 के हिसाब से परमिसिबल नहीं होगा और यहीं पे झगड़ा शुरू होने वाला है। बट आगे और एक परेशानी डाल दी गई है कि ये जो 3 लाख का जो 2A में दिख रहा है और फॉर्मूले के हिसाब से 3,60,000 आ रहा है, तो दोस्तों ये जो 60,000 एक्स्ट्रा आ रहे हैं उसका सर्टिफिकेशन जो दिसंबर 22 का जो सर आया था सर्कुलर, उस हिसाब से अपने को करना पड़ेगा। उसके CA certificate, ledger confirmation, invoices सब देना पड़ेगा, फिर ही 60,000 का एक्स्ट्रा मिलेगा। 1,40,000 के लिए तो झगड़ा अलग से करना पड़ेगा, 60,000 के लिए तो सारी मालूमात देनी ही पड़ेगी। उसी हिसाब से 1 जनवरी 2020 से तो दिसंबर 2020 तक ये जो 20 टक्के का जो एक्स्ट्रा का फॉर्मूला था वो घटा के 10% उस पीरियड में कर दिया था। तो यहाँ पर ये फॉर्मूला 10 टक्के तक ही अप्लाई होगा। फिर नीचे जब हम आएंगे तो यहाँ पर 1 जनवरी 2021 से लेके दिसंबर 2021 तक इसको 5% एक्सेस का फॉर्मूला रिड्यूस कर दिया था 36(4 के हिसाब से, तो वो फॉर्मूला लेना पड़ेगा। तो यहाँ पर इस दिसंबर 2022 तक ही ये है। अब 1 जनवरी 2022 से तो सेक्शन 16(2 डबल ए आ गया, वहां पर क्लियर हो गया कि 2B के हिसाब से ही ITC मिलेगा। तो अब दोस्तों बीच में कोरोना काल भी आया था, यहाँ पर क्यूमुलेटिव ITC देंगे फरवरी से लेके अगस्त 2020, ये भी ध्यान रखना पड़ेगा। फिर बाद में हमको अप्रैल से लेके जून 2021 के अंदर भी क्यूमुलेटिव ITC मिलने वाला है, वो भी हमको ध्यान में रखना पड़ेगा। तो ये जो उन्नीस बीस, बीस इक्कीस के ऑलरेडी असेसमेंट्स हो गए हैं, प्रोसीडिंग स्क्रूटिनी, ऑडिट, इन्वेस्टिगेशन हो गए हैं, वो फाइल फिर से खुलेगी नहीं। बट जो पेंडिंग है, जो ऑनगोइंग है, वहां पर ये सर्कुलर अप्लाई होगा। तो दोस्तों ये समझ में नहीं आ रहा है कि सामने वाले ने GSTR 1 में नहीं बताया, हमारे 2A में नहीं दिखा, बट उसने टैक्स पे कर दिया है, 3B पूरा फाइल कर दिया है, सारा टैली होता है, तो मुझे पूरा ITC मिलना चाहिए। रूल 36(4 के रिस्ट्रिक्शंस जो है ये मुझे अप्लाई नहीं होने चाहिए अगर टैक्स पेड हुआ है तो। तो ये एक नई लड़ाई लड़नी पड़ेगी आगे। क्लैरिफिकेशन आ गया है बट परेशानियां यहाँ पे कम नहीं हो रही है। तो ये सर्कुलर यहाँ पर समाप्त होता है। तो आगे भी कोई इश्यूज होंगे इसके रिलेटेड तो हम जरूर चर्चा करेंगे। तो आपके प्रश्न जरूर हमको भेजिए। इस Karneeti के माध्यम से हम आपके सामने सर्कुलर्स और उसका इंटरप्रिटेशंस और इश्यूज को डिस्कस कर रहे हैं। Thank you, धन्यवाद।